जय शिव शंभू। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel astro devesh पर। मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि मैं ज्योतिष संबंधित विषयों की सटीक जानकारी आपको अपने वीडियो के माध्यम से देता रहूं। मेरे एस्ट्रो परिवार से जुड़ने पर मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी मुझे इसी तरह अपना स्नेह प्रदान करते रहेंगे। मुहूर्त का हम सभी के जीवन में विशिष्ट स्थान होता है। हम सभी विवाह, नामकरण, भूमि पूजन, मकान तथा वाहन खरीदते समय, कोई भी शुभ कार्य करते समय हमेशा शुभ मुहूर्त का चयन करते हैं, जिससे हमारे द्वारा किए हुए सभी शुभ कार्य सफल तथा कल्याणकारी रहें। जिस प्रकार दिन, वार और नक्षत्र के मेल से सभी शुभ मुहूर्त या सभी शुभ योग शुभ योग बनते हैं, ठीक उसी प्रकार दिन, वार और नक्षत्र के मेल से कुछ अशुभ योग भी बनते हैं और सभी शुभ कार्यों में इन अशुभ योगों पर भी विचार करना अति आवश्यक होता है, अन्यथा परिणाम विपरीत भी हो सकते हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसे अशुभ योगों के विषय में बताऊंगा जिनको सभी शुभ कार्यों के लिए अशुभ माना जाता है। तो बने रहें इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ। <clears throat> शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि जिन लोगों ने मेरा यह चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वह इसे <clears throat> माफ़ी चाहूँगा, वह इसे सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के पश्चात बेल का बटन दबाकर ऑल पर भी क्लिक करें। मेरे एस्ट्रो परिवार में हमारे एस्ट्रो परिवार का सदस्य बने, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। अशुभ योगों में सबसे पहले बात करते हैं दग्ध योग की। दग्ध योग बनता कैसे है? तो जिस दिन रविवार हो और भरणी नक्षत्र हो, अर्थात चंद्रमा भरणी नक्षत्र में गोचर करे, रविवार को चंद्रमा भरणी नक्षत्र में गोचर करे तो दग्ध योग बनता है। ठीक उसी प्रकार सोमवार को चंद्रमा चित्रा नक्षत्र में गोचर करे, मंगलवार को उत्तराषाढ़ा नक्षत्र हो, बुधवार को घनिष्ठा नक्षत्र हो, गुरुवार को उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र हो, शुक्रवार को ज्येष्ठा तथा शनिवार को रेवती नक्षत्र पड़े तो इन वार और नक्षत्रों के मेल से दग्ध योग का निर्माण होता है। और यह योग सभी शुभ कार्यों के लिए अशुभ माना जाता है। विशेषकर इस मुहूर्त में यात्रा करना अशुभ फलदायी माना जाता है। इसी प्रकार नक्षत्र और वाल के वार के मेल से बनने वाला दूसरा अशुभ योग है यमघंटक योग। <clears throat> रविवार का दिन हो और मघा नक्षत्र हो, सोमवार को चंद्रमा विशाखा नक्षत्र में गोचर करे, मंगलवार को आद्रा नक्षत्र हो, बुधवार हो और चंद्रमा मूल नक्षत्र में गोचर करे, गुरुवार को कृतिका नक्षत्र हो, शुक्रवार को रोहिणी नक्षत्र पड़े और शनिवार को हस्ता नक्षत्र हस्ता नक्षत्र पड़े तो यह मेल यमघंटक योग बनाता है और इस योग को सभी शुभ मुहूर्त के लिए त्याज्य माना जाता है।
अब हम बात करते हैं पंचक काल की, यानी पाँच दिनों तक बनने वाले एक अशुभ योग की। <clears throat> जब चंद्रमा कुंभ व मीन राशियों में होता हुआ पांच नक्षत्रों में गोचर करता है, अर्थात घनिष्ठा, शतभिषा, पूर्वाभाद्रपद, उत्तराभाद्रपद और रेवती। जब चंद्रमा इन दिनों इन पांचों नक्षत्रों में गोचर करता है तो पाँच दिन तक पाँच दिन तक बनने वाले इस योग को पंचक कहा जाता है। पंचक लगने पर दक्षिण दिशा में यात्रा करना, छत बनवाना, घास और लकड़ी इकट्ठा करना, दाह संस्कार करना आदि सभी कार्य त्याज्य माने जाते हैं। यदि किसी मृतक का दाह संस्कार पंचक लगने पर करना पड़े तो उसके लिए पंचक शांति के उपाय आवश्यक होते हैं, अन्यथा इस परिवार में या उनके संबंधियों में अति दुखद घटनाएं होती हैं। इस परिवार में पांच मृत्यु होने की आशंका भी होती है, ऐसी मान्यता है। अब मैं आपसे बात करता हूँ होली से होली दहन से आठ दिन पहले बनने वाले योग को, जिसे हम होलाष्टक योग कहते हैं। होलिका दहन से पहले के आठ दिन अर्थात फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी से पूर्णिमा तिथि तक होलाष्टक योग माना जाता है और इस योग को भी सभी शुभ कार्यों के लिए अशुभ माना जाता है। अशुभ योग की इस कड़ी में अगला योग है तारा डूबना, जिसे हम तारा डूबना कहते हैं। जब बृहस्पति या शुक्र, बृहस्पति तथा शुक्र, सॉरी दोनों ग्रह जब बृहस्पति तथा शुक्र सूर्य के निकट आते हैं तो यह ग्रह अस्त माने जाते हैं। वैसे तो सभी ग्रह जब भी सूर्य के निकट आते हैं तो उन्हें अस्त का माना जाता है, लेकिन तारा डूबना में केवल गुरु और शुक्र दो ग्रह अस्त रहे तो इस अवधि को तारा डूबना कहा जाता है। और इस अवधि में गृह प्रवेश, भूमि पूजन, गृह निर्माण, कुआं, बोरिंग, व्रत संकल्प या व्रत समापन, दान, यज्ञ, मूर्ति स्थापना, गुरु दीक्षा, कर्ण छेदन यानी कानों का छेदन, मुंडन संस्कार, विवाह, नामकरण, तीर्थ यात्रा, विदेश यात्रा आदि अशुभ फलदायी माने जाते हैं। इसलिए इस अवधि में किसी भी शुभ कार्यों को नहीं करना चाहिए, ऐसी मान्यता है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पुण्य काल की। नाम है इसका पुण्य काल, पर यह योग भी अशुभ योग की कड़ी में आता है। जब भी सूर्य राशि परिवर्तन करता है, जब सूर्य एक राशि से दूसरी राशि में परिवर्तन करता है, करता है तो उसे सूर्य संक्रांति कहते हैं। सूर्य संक्रांति से 16 घंटे पहले अर्थात 6 घंटे 24 मिनट पहले और संक्रांति के 16 घंटे बाद अर्थात संक्रांति से 6 घंटे 24 मिनट बाद तक, सूर्य संक्रांति से 6 घंटे 24 मिनट पहले और सूर्य संक्रांति के 6 घंटे 24 मिनट बाद तक की अवधि को पुण्यकाल माना जाता है और इस इस अवधि को सभी शुभ कार्यों के लिए वर्जित माना जाता है।
ये बात थी कुछ अशुभ योगों की, जिन पर विचार करना भी उतना ही आवश्यक होता है जितना हम शुभ योगों पर विचार करते हैं किसी भी शुभ कार्य के लिए, किसी भी शुभ मुहूर्त के लिए। आशा है आपको आज की यह चर्चा पसंद आई होगी। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय शिव शंभू अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करते रहें। शीघ्र मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें और भगवान चंद्रमौली आप पे अपनी कृपा दृष्टि हमेशा बनाए रखें। जय शिव शंभू।